दोस्तों क्या आप जानना चाहते हैं कि play store में किसी एप को कैसे block किया जाता है क्या आपके घर में छोटे बच्चे और किसी particular एप को download करते हैं और आप उसे block करना चाहते हैं तो फिर आप इस वीडियो को अंतक वाच किजिएगा दोस्तों यहाँ पे हम अपनी phone की screen पे हैं और यहाँ पे play store में किसी एप को block करने के लिए open करते हैं अपने play store को यहाँ पे आप अपना play store को open किजिएगा यहाँ पे दोस्तों मैं अपने play store में हूँ अगर यहाँ पे हम किसी एप को search करते हैं यहाँ पे हम click करके for example हम free fire को अगर search करते हैं तो देखी यह free fire है और यह आ जाता है अगर आप इसे block करना चाहते हैं तो आपको क्या करना होगा और यहाँ पे आपको तीन line देखलाई दे रहाँगी तो आप इस तीन line पे click कीजिएगा इसके बाद आपको जाना होगा settings में यहाँ पे आप settings पे click कीजिएगा तो दोस्तो settings पे click कर देने के बाद यहाँ पे नीचे के तरफ आएगा तो आपको एक option मिलेगा parents control यहाँ पे आप click कीजिएगा यह आपके phone में default tool से off हो रहता है आपको क्या करना होगा पर फिर से confirmation के लिए आप password डालिएगा चार आमका कोई password select कर लिजएगा okay पे click कीजिएगा तो यहाँ पे अब आपको दो option मिलता है आप अगर app को block करना चाते हैं तो यहाँ पे click कीजिएगा कोई film को अगर block करना चाते हैं तो यहाँ पे click कीजिएगा उसका पले rated किया जाता है कि कितने एज के लड़के इसे download कर सकते हैं इसे use कर सकते हैं जैसे काफी app होते हैं जो 18 plus year के लोग ही download कर सकते हैं उससे कम के लोग इसे download नहीं कर सकते हैं तो यहाँ पे आप select कर सकते हैं कि आपके घर में जितने छोटे बचे हैं उसके अंसार आप set कर सकते हैं जैसे यहाँ पे मैं set कर दे रहा हूँ 7 plus यहाँ पे अगर हम 7 plus पे set कर देते हैं तो यहाँ पे 7 plus से जो भी कम का एप होगा वो आपके phone में download नहीं होगा जैसे यहाँ पे अगर हम 7 plus पे click करके save कर देते हैं और यहां पर अगर हम back आते हैं और यहां पर फिर से हम open करते हैं अपना search bar को और यहां पर free fire को अगर search करते हैं तो देखिए अब यह free fire नहीं आता है, free fire छोटे छोटे बच्चे ज्यादा खेलते हैं, इसलिए वहां पर 7 plus से ऊपर के ही बच्चे इसे खेल सकते हैं, play a store ऐसा system बनाया हुआ है, इस तरह की setting करके आप play a store में वैसे app को set कर सकते हैं, जो आपके बच्चे न डाउनलोड कर पाए न खेल पाए, उमीद काता हैं छोटी से बड़े आपके काम की होगी और आपके helpful होगी, दोस्तों अगरे वीडियो अच्छे लगए तो यह शेर केजा अपन दोस्तों मौहार्ट से फिस्बुक गुरूप में और इससे सिंपल सिंपल वीडियो में अपने चैनल प्लेक के आते रहते हो तो आप मेरे चैनल को जुरू सब्सक्राइब कीजिएगा, मिलते एपने वीडियों तो तकले एपना ख्याल रखियागा, बाए